दोस्तों, आप इंग्लिश बोलने के शौकीन हैं तो आपको इंग्लिश बोलने में ऐसे दो वर्ड या दो से ज़्यादा वर्ड तो ज़रूर मिलते होंगे जिनके मीनिंग एक ही होते होंगे, और उनको बोलते वक्त हमें ये परेशानी होती है कि हम ये वाला यूज़ करें या वो वाला यूज़ करें। जैसे ही आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ ऐसे पेयर्स, यानी कि पांच पेयर्स लेकर के आया हूँ जो बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं और उनको आज हम डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम डिफ्रेंशिएट करते हैं होम एंड हाउस को। तो बेसिकली दोस्तों, बचपन में हमने पढ़ा है कि होम बेसिकली जो अपना घर होता है जहाँ पे हम रहते हैं उसको हम होम बोलते हैं, और जो किराए के लिए होता है और जो स्टे करने के लिए होता है उसको हम हाउस बोलते हैं। बट ऐसा नहीं है, इसके अंदर और भी चीज़ें हैं अभी हमें जो समझनी है। होम बेसिकली जहाँ पर एक सिंगल फैमिली रहती है तो उसको हम होम बोलते हैं, और हाउस बेसिकली हो सकता है कि जहाँ पर एक से ज़्यादा फैमिली टुगेदर रहती हैं, लाइक आपके चाचा भी वहीं रहते हैं, एक ही घर में रहते हैं। जैसे बड़ा सारा घर हो उसके अंदर आपके चाचा भी रहते हो, ताऊ भी रहते हो, आपके पापा भी रहते हो, आपकी बुआ भी रहती हो, और भी एक दो फैमिली वहाँ पे रहती हो, तो उन उन सबसे फैमिली से मिलकर बना हुआ घर हो तो उसको हम हाउस बोलते हैं। ठीक है, so let's have a look at the next. Next है कैरी और टेक। कैरी मीन्स ले जाना और टेक का मीन्स लेना या ले जाना। यहाँ पे मैं कैरी और टेक की कंपैरिजन कर रहा हूँ। जैसे कोई चीज़ आपको लेकर के जानी है अपनी एनर्जी पे, उसको आप कैरी कह सकते हो। ठीक है, I will carry my mobile, मैं मेरा मोबाइल कैरी करूँगा। ठीक है, और कई बार आपने सुना भी होगा कि आप इसे कैरी करें। कैरी करने का मतलब है कि आप इसे खुद लेकर के जाएं, अपनी एनर्जी पे लेकर के जाएं। और जब आप किसी को लेके जाते हो उसमें आपकी एनर्जी नहीं लगती है तो उसको हम टेक यूज़ कर सकते हैं। जैसे आ, मैं तुम्हें काम पर लेकर के जाऊंगा। यदि आप किसी को काम पे लेकर के जाते हो, आप किसी को घर लेकर के जाते हो, तो उसमें आप ऐसा नहीं है कि आप उसको कंधे पे उठा, उठा करके लेके जाते हो, आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी। आप उनको सिर्फ साथ लेकर के जाओगे। In in that sense you can say I will take you to home, I will take you to work, मैं आपको काम पर लेकर के जाऊंगा। I will take you to my home, मैं आपको मेरे घर लेकर के जाऊंगा। ठीक है, मैं आशा करता हूं कि आपको कैरी एंड टेक में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। So let's have a look at the next. Next है रूफ एंड सीलिंग। तो रूफ मीन्स भी छत होता है और सीलिंग मीन्स भी छत होता है, बट दोनों ही दोनों ही वर्ड्स में डिफरेंस है। रूफ किसी को ढकने के लिए जो चीज़ बनाई जाती है उसको हम रूफ बोलते हैं, छत बोलते हैं। ये कि उसका आउटर पार्ट हो सकता है। लेकिन सीलिंग हमेशा ही छत का निचला जो पार्ट होता है उसको हम सीलिंग बोलते हैं। ठीक है, तो सीलिंग सीलिंग के ऊपर हम फैन लगा सकते हैं, लेकिन रूफ के ऊपर फैन नहीं लगा सकते हैं। ठीक है, तो सीलिंग जो नीचे वाला जो पार्ट होता है उसको हम सीलिंग बोलते हैं, जिसके ऊपर फैन हैंग किया जाता है, लटकाया जाता है, उसको हम सीलिंग बोलते हैं। और रूफ वो अपर साइड होता है। ठीक है, I am on the ceiling ये नहीं कह सकते हैं, दिस इज रॉन्ग. मैं सीलिंग के ऊपर नहीं हूँ क्योंकि सीलिंग नीचे वाला पार्ट है। I am on the roof, this is the right sentence. ठीक है, so let's have a look at the next.
नेक्स्ट है दोस्तों हमारे सामने buy and purchase. Buy means भी खरीदना होता है और परचेज मीन्स भी खरीदना होता है। तो बाई कहाँ यूज़ करेंगे और परचेज कहाँ यूज़ करेंगे, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हमारे सामने रहता है, ठीक है। तो बाई हम बेसिकली सस्ती चीज़ें जब भी परचेज करने जाते हैं तो उसके लिए हम बाई यूज़ करते हैं। I am going to buy vegetables, I am going to buy something that is usual, that is usual, okay, जो आपके डेली यूज़ में कोई चीज़ हो, नॉर्मली कोई चीज़ लेते हैं आप, उसे हम बाई करते हैं। और if you go to purchase something that is costly, so you can say purchase. I am going to purchase pant shirt, I am going to purchase whatever that is costly for you, so I am going to purchase mobile. तो वो उस in that sense you can use purchase. तो आशा करता हूँ आपको बाई एंड परचेज में अंतर समझ में आया होगा। So let's have a look at the next.
Let's have a look at the
So next है हमारा वॉक एंड जॉग। तो वॉक मीन्स भी टहलना होता है और जॉग मीन्स भी टहलना होता है, but there is a little bit difference between walk and jog. Walk means टहलना but with intention and jog without intention. Like जैसे हम सुबह की सैर के लिए जाते हैं तो हमारा इंटेंशन है कि हम सुबह की सैर के लिए जाएं अपने हेल्थ के लिए और अपने कैलोरी बर्न करने के लिए, तो उसमें हम ऑलवेज वॉक यूज़ करते हैं। और जब आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं, फ़ोन पे बात करते करते टहल रहे हैं, तो उसको आप जॉग कह सकते हैं, क्योंकि आपका इंटेंशन फ़ोन पे बात करना है, ना कि टहलना है। ओके, और कोई भी प्रिपेयर करने से पहले, कोई मैच खेलने से पहले, कोई गेम खेलने से पहले हम थोड़ा सा टहलते हैं। ओके, सो उसमें भी हम जॉग कहते हैं, या फिर हल्की एक्सरसाइज को हम जॉग कहते हैं। Got it? सो ये थे आज के ऐसे पांच पेयर्स जो बहुत ही कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। और यदि आपकी लाइफ में भी कुछ ऐसे वर्ड्स आए हैं जो बहुत ही कंफ्यूजिंग, कंफ्यूजिंग हैं आपके लिए, तो आप उनको मेरे से शेयर कीजिए। मैं उनका रिप्लाई आपको कमेंट सेक्शन में या फिर नेक्स्ट video में ज़रूर करूँगा। सो अब मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। So see you in the next video. By the time, take care, be happy, keep smiling.